कि ओड़ी जंग पसे हैं और उसे मिला को आज सका देखा है और उन्हों में अपनी नजर से देखा है और उनसे जानना पता गेए क्या उसे मिला देखने को कि आज में हर वाड में कहीं बहुत सारा इसा वाड है कि आप घुम चुके हैं आपको क्या-क्या देखने में मिला ली था जी अगर ऑनेस्ट आंसर दूं तो सारे वाड में हमें जो इंटर्नल एरिया है उनके बारे में चाहूंगी जहां पर मुझे सडके तो कहीं दिखिन टूटी-बूटी सडके लगता है कि कभी उठता ही नहीं है बसों से पड़ा हुआ कच्रा बैसे ही नाले में सारे नाले में बहरा है और हर जगा गंदगी हर जगा मच्छड की समस्या यह सब मतलब लिटरली आप उस नाले में जाक के देखेंगे तो आपको वॉमिटिंग आ जाएगी ऐसी स्थिती है तो अभी तक हमने जितने वाड गूमें जैसे की वाड नमबर दो चार और या फिर आप सदरोड का ले लिजिए वाड नमर पांच हर जगे की स्थिती वही है साफ सफाई कहीं भी नहीं है दूर दूर तक नहीं है और अभी तक तो यही देखने को मिला है लोगों की कंप्लेन भी यही रही है कि हमारे हां सडके नहीं है पानी में बारिश होती है अगर एक ग जहां कि नाली का पानी जो है रोट पे रहते जाम हो जाम जाम और सीते रिक्सा और चारवान को छोड़ दीजिए जो बच्चे जो कहीं सिक्षा के लिए पिस्कूल जाती है उसे भी बहुत ज्यादा कटना ही होती है जहां कि चार चक्का नहीं चल पा रहा है तो बच्चा प्रशासन को सोचना चाहिए था जो नगर परिशद में नगर माता या जो भी बने यह उनको सोचना चाहिए था क्योंकि उन्होंने नहीं सोचा इसलिए अब किसी को सोचना पड़ेगा और इसी सोच के साथ हम लोग यहां आए हैं इस चुनावी मैदान में कि लोग अगर ह में समझेंगे कि हम किस लिए आए इसलिए हमने अपना सारा मैनिफेस्टो के थू पब्लिक किया था यह है आने देक्टि जीम्हें कि में wedai फ़ाथ क्या रहता और हर चीज को ट्रांस्परेंट कर देना लोगों तक पहुचाना यह काम इस तरीके काम में तब तक भ्रषटाचार कहीं से नहीं हटेगा, तो हमारा यह कोशिश रहे गा, दुम, नहीं कुछ है कम अज जो मुख परसद होती है, होती है, कही नहीं जनता को उस टाइप मुखपारसत को चुनना चाहिए जो सिक्षित हो जिसे लगे कि नहीं यह सिक्षित हैं और कोई भी काम मेरा जल्दी में कुछ ऐसा भी बन जाते हैं जिसके वएसे सिक्षित नहीं हो पाते हैं या उसको जिनकारी नहीं मिलता कहां से अफडेट हम करें जो कि यह काम जल्द से जल्द हो जाए जी शुल्द से बोलना चाहिए कि सिक्षित होना चाहिए क्यों कि एक Sc nossas जो जानकारी उनके पास होगी वह किस्षा किसी और के पास नहीं हो वैसे लोग डावे यह करते हैं कि नगए प॥र परीशत में आने के लिएुए सिक्षित का कोई महत्त नहीं है ऐसा भी लोगों ने कहा है लोगों ने कहा मगर कहीं न हो तो क्या लगता कि मतलब सही टरब सही तो है तो पूरे मंत्राले में यह चीज है कि आप कम नहीं भी है अगर सिख्षित तो भी आपा सकते हैं, आपको कोई रोक ने सकता अगर जनता आपका साथ दे रही है, लेकिन हाँ, यह चीज है कि एक सिख्षित व्यक्ति जिस तरीके से काम को आगे बढ़ाएगा, वह अलग होगा, उनके सोचने का नजरिया, उनके काम करने का नजरिया, का हुमारे सब्से पहला विकास आ जो है वह नाले की समस्य की या पूरे फ़ार जंच की हमारा सब्से पहला कमूं उस प्राइचस arithmetic जो भी तो उस पे लोगों ने सालों से ऍप क्या है जिन लोगों ने जिनका पैनल्टी बहुत जादा है तौ हम उस पर भी काम करेंगे कि लोगों को ऐसी सुविदाएं देंगे जो उनको अपने टैक्स को पे करने में इस यो लोग एक बार मैं बहुत जदा माउंट होता है तो या पैकने में सक्षम नहीं होते तो हम कुछ ऐसा योजना लाएंगे जिसमें कि वो किष्टों में पे कर सके जिससे कि उनको आसानी हो और उनका जो पेनल्टी है उनको हम हटा सके तो इस पे भी हम काम करना चाहेंगे अपने तो नाली और रोट के लिए चर्चा कर दिया ठीक नाश्चा कि अब करना नहीं है ठाथ में जिर्चेहरा भो जाएंगे में प्रफर दिखने में लोल्ग की यह मैं और लोगbre काहले एंगे लोग के लिए यहीं हां भोग कुछा से ले फार जेन में काथा में बाद सी सिस्टम के लाऍको यहां, कहतwydd हैं लेके जाएगा और जो भी तो हमारा मंञाइंट सेसा था सहां टोसमें जब हम लोग इसक्त 네 planner में आपका डेली क्युकं नियु तो यूप कि नहीं माम डेली तो नहीं आएगा लेकिन कोई समस्या है तो आजाएगा यह तो रोज की समस्या है ना रोज गर से कच्रा निकलता है हर किसी के घर से फूड बेस्ट जो भी है या फिर सब्जी वेगरा का डेली का है वो तो तो उनको यह सुवधाएं करनी चाहिए थी कि रो को समझछी नहीं यह ताँ कि यह कि यह को लगाया मैं ने देखा कच्रें दसबीन के बाहर रहता है लेकिन दसबीन के अंदर कच्रा लोग नहीं कहीं न कहीं बड़ा तो चाहिए शिक्षा चाहिए आपको ग्यान होना चाहिए कि आपको कच्रा फेकना है और कच्रे में आप सग्रिगेट कर सके जैसे हमने देखा नगर परिशद में पंद्रा पड़े हैं जो कि छे महीने जिन्होंने विकास किया उसी दौरान वो आये हैं तो उस मतलब उसको अगर आप यूटिलाइज करेंगे अगर आप लोगों के पास भेजेंगे तो अगर लोगों को यह समझ नहीं है कि घीला कच्रा या सुखा कच्रा क्या होता है तो फिर तो कुछ हो सकता है इसमें लाइट की सुखिदा तो इन लोगों ने बोला कि हमने वेपर लाइट लगवाया है गया कहां हमें नहीं पता हमें भी नहीं पता क्यूंकि बहुत सारे रोज आज भी ऐसे मैं खुद अभी क्यांपेणिंग करें मैं राप को भी जाती हूं शाम अभी जैसे आपको पता है छे बजे तक अंधेरा हो जाता है मैं शाम को भी जाती हूं लेकिन कल जैसे मैं के स्टोला में गूम रही थी और मुझे वहां बड़ा अजी फिर भी लाइट सड़कों पर नहीं जल रही थी तो अब ये भश्टचार तो जिन्हों ने किया है वही जाने बिल्कुल खतम होनी चाहिए इसी सब पर हमें काम करना है अच्छा आप लोग हमेंसा सोशल मीडिया से बने होगे रहा है जी सोशल मीडिया पर ही हमने अपना पहल है यह कोई लालच में अके वोट ना करें अपने शहर के विकास के लिए वोट कीजिए और एक आपने सब को देखा है एक नए को मौका देके देखिए बस इतना ही कहना जाओं जाओंगी इसको सोच समझ कि आप कोई भी फैसला लिए मैं निक्की निरंजिन